खबर ये आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्ट किया है, सरकार को कहा है कि जल्द से जल्द उस राज्य का जो पूर्ण राज्य दर्जा देने का मामला है जम्मू कश्मीर को, वो जल्द से जल्द किया जाए। We direct that restoration of statehood in union territory of Jammu Kashmir shall be done at the earliest. जितना जल्दी हो आप उसको राज्य का दर्जा दें, पूर्ण राज्य का दर्जा दें, ये सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है केंद्र सरकार को।
बिल्कुल, केंद्र सरकार को आदेश दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि जल्द से जल्द रियासत का दर्जा बहाल किया जाए। यानी जिस तरह से देखा जाए जो अलग अलग पिटीशन यहाँ पर दाखिल की गई थी उसमें से जो सही थी उस पर सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर इंसाफ करता हुआ नजर आ रहा है, तो दूसरी तरफ इंसाफ सभी को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मिलेगा। हालांकि जो तीन सौ सत्तर को हटाने का सरकार का फैसला था,
जल्द कहा गया, जल्द कहा गया, जब संविधान के सभी प्रावधान को ध्यान में रखते हुए सीजेआई से, सीजेआई का अब कमेंट आना शुरू हो गया है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के, के तरफ से। We hold exercise of pre presidential power to issue constitutional order abrogation article 370 of constitution as valid. मतलब 370 को वैलिड मान लिया गया है कि उसको हटाने का जो फैसला था वो वैलिड था, ये सीजेआई ने भी मान लिया, चूंकि सब जजेस बैठे थे, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी बैठे थे, इसमें ये मान लिया गया है कि इसको हटाने का फैसला सही था और इस मामले में क्लैरिटी आ गई है।
बिल्कुल क्लैरिटी यहाँ पर आ गई है और दर्जा, रियासत का दर्जा भी जल्द बहाल किया जाएगा। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आपको बता चलें मरकजी सरकार को हिदायत दे दी गई है, इलेक्शन के लिए कदम उठाए जाएं, ये भी तबसरा किया गया है। फैसला यहाँ पर पढ़ा जा रहा है लगातार, जो अर्जियां दाखिल की गई थी चाहे कॉन्स्टिट्यूशनल और अनकॉन्स्टिट्यूशनल था ये फैसला, इसको लेकर तस्वीर साफ हो गई है। कॉन्स्टिट्यूशनल ये फैसला था, आइन के खिलाफ ये फैसला नहीं था। दूसरी तरफ स्टेटहुड का दर्जा वापस दिया जाए, जल्द से जल्द इसको लेकर फैसला किया जाए और इलेक्शन कराने को लेकर जिस तरह से इंतजार किया जा रहा है, चर्चाएं तेज चल रही हैं, ये भी साफ हो गया है कि इलेक्शन के लिए कदम उठाए जाएं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मरकजी हुकूमत को हिदायत दी गई है कि जल्द से जल्द इलेक्शन को लेकर फैसला किया जाए और 30 दिसंबर 2024 से पहले यहां पर इलेक्शन कराए जाएं। तो जम्मू कश्मीर में जल्द इलेक्शन,
Jammu Kashmir के पुनर्गठन बिल पर विचार की कोर्ट को जरूरत नहीं सम, कोर्ट इसको जरूरत नहीं समझता है कि जम्मू कश्मीर जो पुनर्गठन बिल है उसके उस पर विचार करने को लेकर कोर्ट ने मना कर दिया है, उस पर कोई विचार करने की जरूरत नहीं है। इसके मद्देनजर एससी एसजी जो है सॉलिसिटर जनरल ने आश्वस्त किया है कोर्ट में कि जल्द से जल्द जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा बहाल किया जाएगा। ये चूंकि कोर्ट का सरकार की लाइन यही है, इसलिए कोर्ट में एसजी ने इस बात को कहा है। और देखिए, मान के चलिए कि जल्द सारा प्रोसेस चल रहा है, डेलिमिटेशन का प्रोसेस हो चुका है जो चुनाव आयोग को करना था सरकार के कहने पे ही। उसके अलावा अब जो पुनर्गठन का जो बिल था, चाहे जो कोर्ट में जो वहां अमेंडमेंट करके वहां आ, क्या कहते हैं आपको जातिगत आरक्षण देने का मामला था, वो भी लगभग हो चुका है। जो सीटें बढ़ाने का मामला है वो भी हो चुका है, जो तीन सीटें मनोनीत करने का।
बिल्कुल डिलिमिटेशन का प्रोसेस यहाँ पर पूरा हो चुका है, तमाम तर तैयारियां। हालांकि सरकार की तरफ से भी कहा गया था कि वो सही वक्त का इंतजार कर रही है और जब सुनवाई चल रही थी तब भी ये कहा गया था कि स्टेटहुड का दर्जा जो है वो वापस दिया जाएगा, लेकिन अभी इसको लेकर कोई वक्त तय नहीं किया गया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ से वाज़ेह कर दिया है कि जल्द से जल्द स्टेटहुड का दर्जा वापस दिया जाए और साथ ही साथ इलेक्शन यहाँ पर कराए जाए। तो कई अर्जियां यहाँ पर सही मानी जा रही हैं और उसको लेकर मरकजी हुकूमत को फटकार सुप्रीम कोर्ट की तरफ से लगाई गई है और हिदायत यहाँ पर दी गई है।
अमित शाह और इस उत्साहित होकर बोले, और तो बार बार ये तो आप थर्टी सेवन फोर्टी थ्री करने की बात कर रही हैं और साथ साथ छियालीस को सैंतालीस, वो तो पीओके के जो चौबीस सीटें हैं उस पर भी दावा कर रहे हैं कि जो पीओके में चौबीस सीटें हैं आज भी हमारा है पीओके, उसको हम लेकर रहेंगे। और बार बार जब पेश किया था उन्होंने बिल तब भी उन्होंने कहा था कि हम जान दे देंगे लेकिन इसको छोड़ेंगे नहीं, पीओके को लेकर रहेंगे। और कल भी कहा था और अब भी ताल ठोक के वो कहेंगे।